हेलो स्टूडेंट्स, मैं रेनू शर्मा स्वागत करती हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल APC Academy में। आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश के वीकली CURRENT AFFAIRS को और यह रहेगा OCTOBER मंथ का फोर्थ पार्ट। इससे पहले हमने थ्री पार्ट्स को डिस्कस किया है। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो को चेक नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप वीडियो चेक कर सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। शगुन योजना के अंतर्गत गरीब परिवार की बेटियों की शादी पर कितनी रुपए आर्थिक सहायता दी जाएगी? यहाँ पे बात हो रही है मैरिज के लिए जो पुअर फैमिली है उनकी डॉटर को कितना रुपए जो है वो आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। फर्स्ट ऑप्शन है इकतीस हजार, सेकंड ऑप्शन है इक्यावन हजार, थर्ड ऑप्शन है एक लाख और फोर्थ ऑप्शन है बीस हजार। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा इकतीस हजार। अगर बात करें शगुन योजना की, तो शगुन योजना गरीब परिवारों की बेटियों की शादी से रिलेटेड बताई जाती है और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने इसे फर्स्ट अप्रैल 2021 में शुरू किया था और इस योजना के माध्यम से बीपीएल परिवारों की बेटियों की विवाह में आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। इस योजना का लाभ जो है वो विवाह से दो महीने पहले और विवाह के छः महीने के भीतर उठाया जा सकता है। छः महीने के बाद जो है वो इस योजना का लाभ नहीं उठाया जा सकता। अगर बात करें हिमाचल में तो इसे फर्स्ट अप्रैल 2021 में शुरू किया था और भारत में इस योजना को 2017 में शुरू किया गया था। हमारे जो पीएम हैं नरेंद्र मोदी, उनके द्वारा इस योजना को शुरू किया गया था। तो डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में जारी परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स 2021-22 में हिमाचल का शिक्षा में कौन सा स्थान है? फर्स्ट ऑप्शन है सेकंड, सेकंड ऑप्शन है सेवनटीन, थर्ड ऑप्शन है थर्टीन और फोर्थ ऑप्शन है टेन। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा सेवनटीन। अगर बात करें एजुकेशन की, तो एजुकेशन में हिमाचल अब पिछड़ता ही जा रहा है, काफ़ी कम पोजीशन है। इससे पहले हिमाचल की पोजीशन जो है वो सेकंड थी। जैसे भारत में सबसे ज़्यादा एजुकेटेड जो स्टेट माना जाता है वो केरला था, केरला के बाद हिमाचल था। अब हिमाचल की जो ये ग्रेडिंग है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो बात करें इस ग्रेडिंग को किसके द्वारा जारी किया जाता है? राज्य सचिवालय में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स को जारी किया जाता है। अगर बात करें जो केंद्रीय मुख्य सचिव हैं शिक्षा के, उनका नाम है आशीष बुटेल और शिक्षा सचिव है राकेश कंवर। इन्होंने भी जब चर्चा हो रही थी, बैठक की बैठक की जा रही थी, तो उस टाइम पे इन्होंने उसमें पार्टिसिपेशन किया था और ये 2021 और 22 की रिपोर्ट है और हिमाचल को अंक प्राप्त हुए हैं 538। और बात करें ये जो सर्वेक्षण किया गया ये थर्ड, फिफ्थ, नाइन्थ और इलेवेंथ के बच्चों को जांच करके किया गया, इसको निकाला गया है जो परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स जारी किया गया। अगर बात करें भारत में शिक्षा मंत्री की, तो उनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान और हिमाचल में शिक्षा मंत्री हैं रोहित ठाकुर। डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, हमारी एकेडमी में जल्दी ही TGT commission, police, patwari, forest guard, HP high court और स्टेनोग्राफर तथा अग्निवीर की जो बैचेस हैं वो जल्दी ही स्टार्ट होने वाले हैं। तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट नीचे दिए गए नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं अपना क्वेश्चन। हिमाचल प्रदेश सरकार ने दर्शन सेवा योजना के अंतर्गत नए रूटों पर बस सेवा शुरू करने की बात कही है। फर्स्ट ऑप्शन है 50, सेकंड ऑप्शन है 100, थर्ड ऑप्शन है 150 और फोर्थ ऑप्शन है 40। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा 100। अगर बात करें हिमाचल में जो सबसे ज़्यादा इनकम प्राप्त होती है वो हमें टूरिज्म से प्राप्त होती है। तो टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए हिमाचल सरकार जो है वो टाइम टाइम पे अलग अलग प्रकार की योजनाएं जो है वो स्टार्ट करती जा रही है। जैसे हिमाचल में रिलीजियस टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए सुखविंदर सिंह सुक्खू ने इस नई पहल को शुरू किया है और इस पहल के अंदर जो है वो माता चिंतपूर्णी मंदिर हिमाचल में एक ऐसा मंदिर बना है जहां पे वर्चुअल दर्शन की सुविधा प्राप्त की गई, प्रदान की गई है और ये फर्स्ट मंदिर है। इस योजना के, ये जो अभी योजना स्टार्ट हुई है, इस योजना के तहत निगम जो है, जो हमारे बस है निगम की, वो धर्मशाला, चिंतपूर्णी, ज्वालाजी और धर्मशाला रूट पर एक विशेष बस सेवा शुरू करने जा रही है और उसका जो किराया रहेगा वो भी चार सौ रुपये ही रहेगा, ताकि हिमाचल में टूरिज्म को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जा सके। तो डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। HP राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब हुई? फर्स्ट ऑप्शन है 1970, सेकंड ऑप्शन है 1972, थर्ड ऑप्शन है 1974 और फोर्थ ऑप्शन है 1976। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा 1974। अगर बात करें हिमाचल प्रदेश में जो प्रदूषण है उसको नियंत्रित करने के लिए ये वाला प्रोग्राम शुरू किया गया है। ये प्रोग्राम जो है वो ई कचरा अभियान है, जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक कचरा है उसे ख़त्म करने के लिए इसको शुरू किया गया है प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा। अगर बात करें हिमाचल में प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष तो उनका नाम है संजय गुप्ता और सेंटर में बात करें तो सेंटर में इसके अध्यक्ष हैं तन्मय कुमार और सदस्य सचिव की बात करें तो श्री भरत कुमार शर्मा को सचिव बनाया गया है। और हिमाचल प्रदेश में राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कुल्लू इकाई ने ई कचरा संग्रह संग्रह अभियान को शुरू किया है। हर डिस्ट्रिक्ट में इस अभियान को शुरू किया गया है। कुल्लू में भी शुरू है, शिमला में भी अलग अलग टाइम पीरियड रखा गया है जब इस अभियान को हिमाचल में शुरू किया गया है, ताकि हमारे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड जितना भी हमारा कचरा है उसे कंट्रोल किया जा सके। डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रसिद्ध शिकारी देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है कांगड़ा, सेकंड ऑप्शन है मंडी, थर्ड ऑप्शन है चंबा और फोर्थ ऑप्शन है किन्नौर। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा मंडी। अगर बात करें शिकारी देवी मंदिर की तो आपने सुना होगा शिकारी देवी मंदिर बहुत फेमस है। हिमाचल में एक ऐसा मंदिर है जिसके ऊपर छत नहीं बनी है, जिसकी वजह से इसका जो है वो स्टाइल नहीं बताया जाता कि कौन से स्टाइल में बना है शिकारी देवी का मंदिर, क्योंकि ये बिना छत वाला मंदिर है। पूरे हिमाचल में सिर्फ यही मंदिर है जिसके ऊपर छत नहीं बनी है। और यहाँ पे ये भी बताया जाता है इस मंदिर में जो मूर्तियाँ रखी गई हैं उनके ऊपर जब भी स्नोफॉल होता है तो उनके ऊपर नहीं गिरता है। ये वहाँ की माता का आशीर्वाद प्रदान है। और शिकारी माता का नाम जो शिकारी देवी रखा गया है वो शिकार खेलने के साथ रिलेट किया जाता है कि वहाँ पे शिकार खेला जाता था, जिसकी वजह से धीरे धीरे बाद में उसका नाम शिकारी देवी रखा गया। और इसका जो रूप माना जाता है ये काली का रूप है, दुर्गा का रूप है, अलग अलग रूपों में से माना जाता है। अगर बात करें शिकारी देवी तो इस मंदिर की जो समुद्र तल से हाइट रहेगी वो 2850 मीटर समुद्र तल से हाइट के ऊपर ये मंदिर बना है। हो सकता है आपकी बुक्स में कुछ और भी दिया हो, पर अकॉर्डिंग टू अगर हम ऑफिशियल बात करें तो यही वाला बताया जाता है हाइट को कि समुद्र तल से 2850 मीटर के हाइट के बन, ऊपर बना है, लगभग 11,000 फीट की हाइट के ऊपर है। और ये शिकारी देवी का मंदिर है, मंदिर है वो आपके जंजैली घाटी में पड़ता है और कई जगह पे इसको सिराज वैली भी लिखा है। सिराज वैली या फिर आपकी जंजैली वैली के पास में ही है ये जो आपका फेमस वाला शिकारी देवी मंदिर बना है। और मंडी को क्राउन के नाम से भी जाना जाता है। अगर बात करें शिकारी देवी मंदिर की तो इसकी कहानी बताई जाती है कि इसका जो निर्माण करवाया गया था वो पांडवों ने जब अपना अज्ञातवास काटा था, जो उनको 12 वर्ष के बाद एक वर्ष का अज्ञातवास मिला था, उस टाइम पे इस मंदिर का निर्माण जो है वो शुरू किया गया था, जो कि है अधूरा रह गया था। ये मंदिर जो है वो पूरा नहीं बना था। और यहाँ से पांडवों और कौरवों का जो युद्ध हुआ था वहाँ पे पांडवों को विजय के लिए भी यहाँ से आशीर्वाद प्रदान किया था। और साथ में इस मंदिर में ये भी बताया जाता है कि मार्कंडा ऋषि ने यहाँ पे पूजा की थी या यहाँ पे कुछ टाइम के लिए उन्होंने तपस्या की थी, उनके साथ भी इसे रिलेट किया जाता है। तो पूरे हिमाचल में यही एक ऐसा मंदिर है जिसके ऊपर छत नहीं है। डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा जल स्रोतों के संरक्षण के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? फर्स्ट ऑप्शन है अटल भूजल योजना, सेकंड है पर्वत धारा योजना, थर्ड है प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना, फोर्थ ऑप्शन है हिमाचल पुष्प क्रांति योजना। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा पर्वत धारा योजना। हिमाचल प्रदेश में जो भी हमारे जल स्रोत विलुप्त हो रहे हैं उन्हें दोबारा से जीर्णोद्धार करने के लिए हिमाचल सरकार के द्वारा पर्वत धारा योजना को शुरू किया गया है। जितने भी हमारे जल स्रोत हैं उनको दोबारा से रिकंस्ट्रक्शन करने के लिए यहाँ पे सरकार के द्वारा कुछ पैसा जो है वो सहायता प्रदान की जाती है और इस योजना का नाम है पर्वत धारा योजना। योजना के अंतर्गत जो सैटेलाइट है इमेज के आधार पर जल संरक्षण जलाशयों का निर्माण किया जाएगा और इसका रख रखाव जो प्रबंधन है वो मनरेगा के अंडर किया जाएगा। मनरेगा वाला जो आपके पंचायतों के थ्रू चलता है उससे इस योजना का लाभ प्राप्त किया जा सकता है।
इस पहल से गर्मियों के मौसम में सिंचाई का प्रावधान हो पाएगा और भूजल स्रोतों का जीर्णोद्धार भी इस योजना के अंडर जो है वो किया जा सकता है। जैसे अभी आपने देखा हिमाचल में इतना ज़्यादा बाढ़ से नुकसान हुआ है, तो हमारे जो जल स्रोत डूब गए हैं या उनके ऊपर कोई लाइट लैंडिंग हुआ है उसकी वजह से वो दोबारा से अगर उनको निकालना चाहते हैं तो हम इस योजना का लाभ प्राप्त कर सकते हैं, पर्वत धारा योजना का। डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य ने शहीद पुलिस कर्मियों के परिजनों के कल्याण के लिए योजना बनाने की बात कही है? फर्स्ट ऑप्शन रहेगा उत्तराखंड, सेकंड ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, थर्ड ऑप्शन है उत्तर प्रदेश और फोर्थ ऑप्शन है हरियाणा। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा एक नई पहल जो है वो शुरू की गई है पुलिस, जो शहीद पुलिसकर्मी है उनके लिए। और हिमाचल में अगर बात करें तो अभी हमने पुलिस स्मृति दिवस मनाया और ये जो मनाया ये हमने शिमला के भराड़ी सहित स्थित एरिया में मनाया और वहाँ पे हमने पुलिस कर्मियों को पुष्पांजलि जो है वो अर्पित की है। और शहीदी दिवस मनाया जाता है 21 OCTOBER को और हिमाचल सरकार के द्वारा ये भी एक नई पहल है जहां पे पुलिस कर्मियों को, जो शहीद पुलिसकर्मी है उनको याद किया गया। डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के अंतर्गत कितनी धनराशि प्रदान की जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है इकतीस हजार, सेकंड ऑप्शन है इक्यावन हजार, थर्ड ऑप्शन है इकसठ हजार और फोर्थ ऑप्शन है इक्कीस हजार। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा इक्यावन हजार रुपए। इससे पहले हमने दो तीन क्वेश्चन पहले हमने डिस्कस किया यहाँ पे सगुन योजना में। सगुन योजना भी बेटियों से रिलेटेड थी और ये जो मुख्यमंत्री कन्यादान योजना है ये भी बेटियों से रिलेटेड है, बेटियों की शादी से रिलेटेड है। वहाँ पे हमने डिस्कस किया इकतीस हजार रुपये आर्थिक सहायता दी जाती है और यहाँ पे इक्यावन हजार रुपये आर्थिक सहायता दी जाती है। वहाँ पे हमने डिस्कस किया कि वो वाला परिवार बीपीएल में होना चाहिए और बीपीएल के लिए जो परिवार बीपीएल में होता है उसके लिए इनकम सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं होती। पर यहाँ पे बात करते हैं जो मुख्यमंत्री कन्यादान योजना है उसका लाभ कौन प्राप्त कर सकते हैं। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए जो परिवार है उसके खाते में जो आय है वो पचास हजार रुपये वार्षिक से कम होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो पर्सन ऐसी बेटी जिनके पिता की मृत्यु हो गई है या फिर शारीरिक या मानसिक रूप से वो आजीविका कमाने में असमर्थ हैं और इसके अलावा ऐसी तलाकशुदा महिलाएं जिन उनकी पुत्रियों को आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, पचास हजार रुपए से ज़्यादा उनकी इनकम नहीं होनी चाहिए, वो इस योजना का लाभ जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो ये दोनों की दोनों योजनाएं जो हैं वो बेटियों से ही संबंधित है। तो डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा कितने वर्षों के बाद नया लैंड कोड जारी किया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है 21, सेकंड ऑप्शन है 31, थर्ड ऑप्शन है 41 और फोर्थ ऑप्शन है इक्यावन। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा इकतीस। इकतीस ईयर के बाद ये नया जो लैंड कोड है वो सरकार के द्वारा जारी किया गया। और बात करें हिमाचल में सबसे पहला जो लैंड कोड था वो 1992 में प्रकाशित किया गया था। और अगर बात करें जो लैंड रिफॉर्म एक्ट है या भूमि सुधार जो अधिनियम है उसको 1954 में लागू किया गया था। और भारत में अगर बात करें जमींदारी प्रथा की तो जमींदारी प्रथा जो है वो लॉर्ड कार्नवालिस की देन मानी जाती है। उन्होंने 1993 में इसे शुरू किया था। और ये जो 1993 की स्थायी बंदोबस्त प्रणाली को भारत में जमींदारी व्यवस्था का ही उत्पत्ति माना जाता है। तो अभी हिमाचल में एक नया लैंड कोड जो है वो जारी किया गया है। डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने किस जिले में हिमाचल की पहली डिजिटल लाइब्रेरी का शिलान्यास किया है? फर्स्ट ऑप्शन है बिलासपुर, सेकंड ऑप्शन है हमीरपुर, थर्ड ऑप्शन है कांगड़ा और फोर्थ ऑप्शन है शिमला। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन रहेगा बिलासपुर। अभी हमारे मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के द्वारा बिलासपुर में फर्स्ट टाइम यहाँ पे विजिट किया गया और यहाँ पे जो लाइब्रेरी है उसका शिलान्यास किया गया। और बात करें बिलासपुर में विभिन्न पंचायतों में दस दस से ज़्यादा जो है या दस लाइब्रेरियां जो हैं वो डिजिटल खोली जाएंगी, वो अलग अलग पंचायतों में रहेंगी। अगर बात करें इस प्रोजेक्ट के अंडर जो है वो सरकार कितना धनराशि खर्च करेगी तो तीन करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता जो है वो खर्च कर सकती है हिमाचल सरकार। और हिमाचल में बात करें तो सबसे पुरानी जो लाइब्रेरी थी वो आपकी महिमा लाइब्रेरी है और महिमा लाइब्रेरी पड़ती है आपके सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में। सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में उस टाइम पे राजा हुआ करता था अमर प्रकाश। राजा अमर प्रकाश ने अपनी बेटी के नाम के ऊपर महिमा लाइब्रेरी का निर्माण करवाया था और वो टाइम पीरियड था 1926, जब हिमाचल में सबसे पहली लाइब्रेरी बनाई गई थी। इसके साथ ही बात करें तो हिमाचल की जो स्टेट लाइब्रेरी है वो हमारे धर्म शिमला में पड़ती है और इसी के साथ बात करें हमारे सेंट्रल स्टेट लाइब्रेरी तो वो मोतीलाल नेहरू लाइब्रेरी है जो हमारे सोलन डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। तो डिस्कस करते हैं अपना नेक्स्ट। ये रहा आपके लिए पिछले वीडियो का प्रश्न। हाल ही में आर्थिक और सांख्यिकी विभाग के जिला सुशासन सूचकांक की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार हिमाचल का कौन सा जिला प्रथम रहा है? फर्स्ट ऑप्शन है शिमला, सेकंड ऑप्शन है कांगड़ा, थर्ड ऑप्शन है सोलन और फोर्थ ऑप्शन है हमीरपुर। तो राइट ऑप्शन जो है वो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करेंगे। ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.